प्रिय विद्यार्थियों, आज जो हम टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं वह है बिना प्रतिफल का अनुबंध व्यर्थ होता है। मैं doctor Archana Tiwari, assistant professor BusinessAdministration, SPC government college Ajmer. यानी कि a contract without consideration is void. तो इसका तात्पर्य हुआ कि कॉन्ट्रैक्ट कब बना, जबकि अग्रीमेंट बनाया गया। तो अग्रीमेंट का मीनिंग होता है कि जब प्रस्ताव रखा गया है, अग्री उसका स्वीकृति मिली है, तो यानी कि वो एक ठहराव बन गया, अग्रीमेंट बन गया। लेकिन ऐसे ठहराव कई तरह के हो सकते हैं। तो ऐसे अग्रीमेंट्स जिनमें कि कंसिडरेशन नहीं है, प्रतिफल नहीं है, तो वो हमेशा व्यर्थ होते हैं। व्यर्थ का मीनिंग भी आप समझ ही गए कि the agreements which are from the very beginning, if they are not considered as valid in the eyes of the law, then they are considered as the void agreements. व्यर्थ ठहराव हम उन्हें कहेंगे जिसमें कि कोई भी वैध प्रतिफल उपलब्ध नहीं है। तो जो भारतीय संविदा अधिनियम है या इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, उसकी धारा 25 में लिखा हुआ है कि बिना प्रतिफल के ठहराव व्यर्थ माने जाते हैं। तो प्रत्येक अनुबंध में प्रतिफल का होना आवश्यक है। प्रतिफल के अभाव में अनुबंध एक तरह से गैम्बलिंग के अनुसार समझा जा सकता है या जुए के रूप में माना जा सकता है और उसका रिजल्ट ये निकलता है कि वह व्यर्थ होता है। तो जैसे कि जो राइटर्स हैं सैलमंड और विनफील्ड, उन्होंने भी लिखा है कि प्रतिफल के अभाव में दिया गया वचन एक तरह से भेंट होता है, प्राइज़ होता है या डोनेशन हो सकता है, जबकि प्रतिफल वाला वचन एक बार्गेन होता है, सौदा होता है। इसी तरह से और भी जो राइटर्स हैं जैसे कि एंसन है, उन्होंने लिखा है कि प्रत्येक सामान्य अनुबंध के लिए प्रतिफल आवश्यक है। प्रतिफल के अभाव में ठहराव अप्रवर्तनीय रहता है। तो यानी कि अनुबंध के निर्माण के लिए प्रतिफल बहुत ही आवश्यक होता है। और ये जो कि हमने अभी ऊपर डेफिनेशंस देखी हैं उसके अकॉर्डिंग तो रिज़ल्ट यही निकलता है कि बिना प्रतिफल का अनुबंध व्यर्थ होता है। लेकिन इसके कुछ ना कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं, वो एक्सेप्शंस हम देखते हैं। कुछ ऐसे भी अनुबंध होते हैं जिनमें कि प्रतिफल नहीं होता है, लेकिन फिर भी हम उसको वैध मानते हैं। तो जो सेक्शन 25 है उसमें तीन अपवादों का वर्णन किया गया है। तीन अपवाद कौन-कौन से, वन बाय वन हम देखते हैं। पहला अपवाद है स्वाभाविक प्यार या स्नेह के परिणाम स्वरूप अनुबंध, यानी कि contract made out of the natural love and affection. जब अनुबंध किन्हीं निकट संबंधियों के बीच स्वाभाविक प्यार और स्नेह के कारण होता है और वह कॉन्ट्रैक्ट लिखित या रजिस्टर्ड होता है, तो ऐसा अनुबंध बिना प्रतिफल के भी वैध होता है। तो सेक्शन 25 इस प्रकार से स्पष्ट करता है कि अनुबंध बिना प्रतिफल के भी वैध हो सकते हैं। तो पहला है कि यदि अनुबंध लिखित है, यदि वह अनुबंध प्रचलित विधि के अंतर्गत रजिस्टर्ड है, यदि वह अनुबंध निकटतम संबंधियों के बीच किया गया है, या यदि वह अनुबंध प्राकृतिक या स्वाभाविक प्यार या स्नेह से प्रेरित होकर किया गया।
तो यहाँ ये बात विशेष महत्व की कि ऐसा अनुबंध स्वाभाविक प्रेम एवं स्नेह के कारण ही किया गया हो। अतः पक्षकारों के बीच निकट के संबंध के साथ स्वाभाविक प्रेम और स्नेह भी हो, जैसे कि हस्बैंड वाइफ है माता पिता है, बच्चे हैं, भाई बहन है या और कोई निकट संबंधी है तो माने जाते हैं ये सारे रिलेशंस, इनमें स्वाभाविक स्नेह और प्यार हो सकता है। इसी आधार पर एक मामले में कहा गया कि एक भाई द्वारा दूसरे भाई के ऋण को चुकाने का ठहराव बिना प्रतिफल के भी वैध होगा, यदि वह अनुबंध लिखित हो, रजिस्टर्ड हो या स्वाभाविक प्रेम और स्नेह के आधार पर किया गया हो। एग्जाम्पल यदि हम ले तो ए अपने पुत्र बी को प्रेम और स्नेहवश एक हज़ार रुपये देने का लिखित प्रतिज्ञा करता है। यह अनुबंध व्यर्थ है, वॉइड है, क्योंकि यहाँ पर ये क्यों वॉइड है? क्योंकि ये रजिस्टर्ड नहीं है, पंजीकृत नहीं है। यद्यपि पक्षकार निकट संबंधी और अनुबंध प्यार और स्नेह से प्रेरित है, लेकिन एक हज़ार रुपये हो सकता है कि वो फ्यूचर में न दें। इसी तरह से जैसे कि यदि आप के फादर आपको कहते हैं कि मैं ठीक है एक हज़ार रुपये मंथली आपको पॉकेट मनी दूंगा, लेकिन वो तीन महीने तो देते हैं, चौथे महीने आपको नहीं देते, जबकि लिखित में अनुबंध है, तो भी वो कैसे कहलाएगा ठहराव? व्यर्थ कहलाएगा। क्यों कहलाएगा? क्योंकि यहाँ पर रजिस्टर्ड नहीं है। दूसरी चीज़ ये है कि आप अपने फादर के खिलाफ क्या कोर्ट जाएंगे? नहीं जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर स्वाभाविक प्रेम यहाँ पर है इस कारण से। लेकिन अनुबंध निकट अभियर्थ संबंधियों के बीच होने के आधार पर ही उसे स्वाभाविक स्नेह और प्रेम से प्रेरित नहीं माना जा सकता है। पक्षकारों ने वह बिना प्रतिफल का अनुबंध स्वाभाविक स्नेह एवं प्रेम से ही किया हो। यदि पक्षकारों ने यह अनुबंध आपसी झगड़े अथवा क्रोध में किया तो वह अनुबंध व्यर्थ होगा। दूसरा इसका अपवाद आता है कि स्वेच्छा से किए गए कार्यों को की शर्ती पूर्ति के लिए किए गए अनुबंध, यानी कि contracts made to compensate acts done voluntarily, यानी कि जब व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति के लिए, किसी व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति के लिए स्वेच्छा से कुछ कार्य किया हो जिसे करने के लिए वह वह यानी कि दूसरा व्यक्ति वैधानिक रूप से बाध्य था और परिणाम स्वरूप वह दूसरा व्यक्ति पहले व्यक्ति की सेवाओं की पूर्ण और या आंशिक क्षतिपूर्ति करने के लिए अनुबंध करता है, तो ऐसा अनुबंध प्रतिफल के अभाव में भी वैध होता है। तो ये है section twenty five sub section two, और इस उपधारा के स्टडी से ये क्लियर हो जाता है कि कुछ बातें ऐसी हो सकती है जो कि शर्तों के पूरा होने के लिए वैध होती है।
जैसे कि पहला कि एक व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति के लिए कुछ कार्य किया वचनदाता के लिए, उसने यानी कि वचन ग्रहीता का वह कार्य स्वेच्छा से किया गया हो अथवा उस कार्य को करने के लिए दूसरा व्यक्ति वैधानिक रूप से बाध्य रहा हो, और तीसरा उस दूसरे व्यक्ति ने पहले व्यक्ति की सेवाओं की पूर्ण और आंशिक क्षतिपूर्ति का वचन दिया हो। इसी तरह से वचन ग्रहीता द्वारा कार्य करते समय वचनदाता एग्जिस्टेंस में भी होना चाहिए और वचनदाता वचन ग्रहीता द्वारा कार्य करने के समय मेजर भी होना चाहिए, वयस्क भी होना चाहिए। तीसरा पॉइंट इसका हम देखते हैं जो कि इससे अपवाद से रिलेटेड है, तो वो ये मान के चलता है कि काल बाधित ऋणों के भुगतान के लिए अनुबंध होते हैं, contracts for payment of time barred debts. तो जैसे कोई भी ऋणदाता अपने ऋणी से काल बाधित ऋण यानी कि टाइम बार्ड डेट्स वसूल करने का वैधानिक अधिकार नहीं रखता है, लेकिन यदि कोई ऋणी अथवा उसका कोई अधिकृत एजेंट उसकी ओर से किसी काल बाधित ऋण का आंशिक या पूर्ण भुगतान के लिए ऋणदाता से लिखित एवं हस्ताक्षर युक्त अनुबंध कर लेता है तो ऐसा अनुबंध भी वैध माना जाता है। लेकिन ऐसे अनुबंधों में निम्नलिखित बातों का ध्यान रखा जाना जरूरी है। पहला तो यह है कि ऐसा अनुबंध स्पष्ट होना चाहिए, गर्भित अनुबंधों को मान्यता नहीं दी जाती है। दूसरा है अनुबंध लिखित या साइन होना चाहिए और साथ ही साथ ऐसा अनुबंध आंशिक और संपूर्ण ऋण के भुगतान के लिए हो सकता है। ऐसा अनुबंध शर्त सहित या शर्त रहित हो सकता है और इसको प्रभावित करने के लिए प्रवर्तित करवाने से पहले उस शर्त को पूरा करना ही पड़ता है। तो इस तरह से ये इसके अपवाद हो सकते हैं। इसके अलावा भी विदाउट कंसिडरेशन का वॉइड होता है, जबकि भेंट में जो वास्तव में चीज़ें दी गई है, भेंट जो वास्तव में दी गई है उसके प्रतिफल के अभाव में उसकी वैधता पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसी तरह दान देने के अनुबंध हो सकते हैं। दान दे दिया गया तो तथा ले लिया गया हो तो वह अनुबंध निष्पादित हो जाता है, उसकी वैधता को चुनौती नहीं दी जा सकती है। लेकिन यदि भविष्य में दान या चंदा देने का कोई अनुबंध किया जाता है तो उस अनुबंध को भी तभी परिवर्तित करवाया जा सकता है जबकि दान के वचन ग्रहीता ने दान प्राप्ति की आशा में कोई दायित्व उत्पन्न कर लिया हो। तो दानदाता का वचन ग्रहीता ऐसे उत्पन्न किए गए दायित्व की सीमा तक दानदाता को दान देने के लिए बाध्य कर सकता है। तो इस तरह से हमने देखा कि प्रतिफल कई बार वॉइड भी हो सकता है और उसके अपवाद की भी हमने इस लेक्चर में स्टडी की है।